Now you will see exercise 2.2 question number 2। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 2 है क्या, the perimeter of a rectangular swimming pool is 154 metre. एक रेक्टेंगुलर स्विमिंग पूल का पेरीमीटर क्या है, 154 मीटर है। Its length is 2 metre more than twice its breadth. इसकी लंबाई जो है वो ब्रेड्थ के दुगने से दो ज़्यादा है। What are the length and breadth of the pool. तो लो पूल का लेंथ और ब्रेड्थ क्या होगा, ध्यान से देखिए। कह रहा है लेंथ जो है ब्रेड्थ के ट्वाइस से दो ज़्यादा है, यानी ब्रेड्थ के दुगने से दो ज़्यादा है। तो ब्रेड्थ को आप मान लेंगे एक्स, तो लेंथ क्या होगा, टू एक्स प्लस टू होगा, क्योंकि ब्रेड्थ का दुगना करेंगे और उसमें दो जोड़ेंगे, ठीक है ना। तो आइए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 2। तो देखिए question number 2, let breadth of the pool, यहाँ पर क्या लिखेंगे, of the pool, let breadth of the pool equal to x metre. हमने पूल का ब्रेड्थ क्या मान लिया, एक्स मीटर मान लिया। तो देन लेंथ इक्वल टू क्या होगा, टू एक्स प्लस टू होगा। अब लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। देखिए पेरीमीटर कितना दिया हुआ है, 154 मीटर, और पेरीमीटर यानी ये किस रूप का है, ये रेक्टेंगल के रूप का है जो पूल है। तो पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल क्या फार्मूला होता है, two L plus B equal to one fifty four. तो आ गया टू विद इन ब्रैकेट, एल की वैल्यू क्या है, टू एक्स प्लस टू, तो यहाँ पर लिख देंगे टू एक्स प्लस टू, और बी की वैल्यू क्या है, एक्स, तो बी के स्थान पे एक्स लिख देंगे इक्वल टू वन फिफ्टी फोर। तो आ गया टू विद इन ब्रैकेट, देखिए two x plus x three x plus two equal to one fifty four. अब टू का मल्टीप्लाई कर देना है अंदर में, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स एक्स और ये टू टू जा four equal to one fifty four. अब देखिए इसमें भी एक्स को माँ मान लीजिए और सिक्स माँ का छोटा बेटा है और फोर माँ का बड़ा बेटा है। तो सबसे पहले कौन जाएगा, बड़ा बेटा जाएगा। माँ अपने बड़े बेटे को भेजेगी लड़ने के लिए, तो यहाँ पर प्लस फोर है तो इस साइड में क्या जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा। ये प्लस फोर इस साइड में आएगा तो क्या होगा, माइनस फोर हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा। तो बचेगा क्या, माँ बचेगा, माँ बचेगी और माँ का छोटा बेटा। तो six x equal to one fifty four minus four, तो सिक्स एक्स इक्वल टू क्या आया, वन फिफ्टी फोर में से फोर माइनस कर दीजिए, वन फिफ्टी। अब तो बड़ा बेटा शहीद हो गया, अब माँ छोटे बेटे को भेजेगी, तो ये एक्स माँ है, ठीक है। एक्स इक्वल टू क्या आ गया, तो सिक्स मल्टीप्लाई में है, इधर जाएगा डिवाइड में आ जाएगा, तो काट दीजिए, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स का टेबल फिफ्टीन पढ़ेंगे, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री फिफ्टीन, ये बन गया थर्टी, तो आ गया सिक्स फाइव जा थर्टी, एक्स इक्वल टू क्या आ गया ट्वेंटी फाइव।
तो देयरफॉर एक्स हमने क्या माना था, एक्स हमने माना था ब्रेड्थ, तो therefore breadth equal to आ गया 25 metre and length equal to two x plus two. Length हमने माना था टू एक्स प्लस टू, तो एक्स की वैल्यू रख दीजिए, यहाँ मल्टीप्लाई का साइन है, two into twenty five plus two, twenty five two जो फिफ्टी, फिफ्टी प्लस टू करेंगे तो क्या आ गया 52 मीटर। तो ब्रेड्थ आ गया 25 मीटर और लेंथ आ गया 52 metre. It is your answer. Okay.